अगला सवाल माइक नमबर तीन से वहाँ पर कोई अगर गैर मुस्लिम भाई हैं तो अपना सवाल कर सकते हैं माइक नमबर तीन से मेरा नाम नित्यानन यादाब है जिस बीबी को एक दो तीन चार बच्चे हो और उसकी एक दो तीन गलती पर पती के ओर से तलाक दे दी जाए फिर उसकी साधी ना हो और वह जिसम बेचने वाली आवरत हो जाती है ऐसी इस्तिति आ सकती है तो मुस्लिम कमेटी में तलाक क्यों जबकि हिंदू धर्म में तलाक का पर्था नहीं है मेरा गुजारी से है डाक्टर जाकीर से कि आपके जवाब पर सवाल पैदा हो सकती है अगर मुझे आप संतुष्ट पुर्वाग जवाब दे देंगे तो मैं इसी वक्त मुस्लिम धर्म कबूल कर लूँगा क्योंकि मैंने विभिन जल्सों में गया और देखा कि हिंदू धर्म गलत है मुर्ति पूजा गलत है तो आज मुसल्मान भाईयों दस हजार बिस हजार की कुर्वानी करते हैं लेकिन पांच सो रुप्या का एक बकरा धाकर भैसा खरिद कर सारे आम में नहीं छोड़ सकते हैं और मुर्ति पूजा गलत है मुर्ति पूजा गलत है तो मैं आप से गुजारिस करूँगा पार बर दर्खस करूँगा कि आप मुझे सब कुष्ट कर दीजिए मैं इसी वक्त भर कबूल करूँगा मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा हिदाद देना अल्ला के हाथ में मैं आपको जवाब दूँगा इंशाला भाइसाब का सवाल है कि इसलाम मजभ में अगर कोई आउरत गलती करती है हिंदू धरब में तलाख है नहीं तो इसलाम धरब में तलाख क्यूं है बेसिक आपका सवाल है कि इसलाम मजभ में तलाख क्यूं है बराबर हिंदू मजभ में तलाख क्यूं है बराबर वैसाब कि इसलाम मजभ में तलाख क्यूं है बराबर वैसाब क्यूं तलाक है आपके में पढ़ेंगे वर्स नंबर 31 और 32 इटाज बीन टोल ऑफ ये ओल टाइम दाओ शेलोंट गिव बिल ऑफ डिवोस बट आई सेंटू यू पहले कहा गया था कि डिवोस देना गलत है लेकिन मैं कहता हूं अनलेस आपकी बीवी किसी और के साथ गलत काम करते हैं फिर ही आप डि हिंदू मदब में डिवोस ही नहीं है यह इंडिया में जो हो रहा है वो इंडियन पिनल कोड है मैं बिलकुल आपकी बास्ते सहमत हूं इसलाम मदब में डिवोस है लेकिन ये आखरी मरहले पे आप इसको इस्तिमाल करना चाहिए चूँके निकाह एक मिसाख है जो कुरान निथे पैकाह एक मिसाख है सेकरिट कॉविनेंट एक कोंट्राक्ट है हम मियां बीवी होंगे अभी कितनी बार आप बिजनिस करते हैं पाथनर के साथ अक्सर बिजनित अच्छा चल जाता है कई बार पार्टनर आपको पसंद नहीं आता होता है कि ने तो आप क्या करते हैं प्यार से उसके साथ पाठ हो जाते हैं इसलिए जब यह कॉंट्राक्ट आप मियां बीवी का करते हैं कॉंट्राक करते हैं आप कॉंट्राक करते हैं compatible नहीं है जरूरी नहीं है कि बीवी घलत होना चाहिए या शोहर घलत होना चाहिए बहुत से बार दोनों अच्छे पर compatible नहीं है तो अगर मिया बीवी compatible नहीं हो सकता है दोनों अच्छे है लेकिन compatible नहीं मतलब इनों में बराबर जचता नहीं है आप आएंगे मगरबी मुल्क के जो कस्टम्स है रीटी रिवात अलग है हिंदुस्तान के अलग है बहुत से बार साथ में करेंगे तो नहीं मिलेंगा ना इस्टन कल्चर अलग है हम सब्वेता में मानते हैं हम मौडेस्ट है वह वेस्टन कंट्री में बिक्नी में घुमते आपकी बीवी बिक्नी में घुमेंगे तो आप तो लात मारेंगे उसको ना वेस्टन कंट्री में चलता है आप समझे के ने बाई साब बाई साब जी समाझता नहीं है लेकिन सेधिवाघु सब्सक्राइब मेरा जवाब फूरा नंहीं तो अगार आपकी वी बिकनी में घुमेंगी तो आप तो बोलेंगे वै जार अपने अपने घर पे जा वेस्टन गंट्री में चलता है, उनकी बीवी बिक्नी में घुम्टी उनको कोई फरक नहीं, और हो सकता है कि दोनों में से एक अच्छा नहीं है, हो सकता है दोनों अच्छे नहीं, तीन जीद हो सकती, दोनों अच्छे लेकिन अच्छा नहीं है, या दोनों में से शोर अच्छा नहीं, या बीवी अच्छी नहीं या हो सकता है कि दोनों अच्छी नहीं तो ऐसे मोके पे कुरान मजीद में अल्ला सुभानाओं ताला ने तरीके दिखाई किस तरीके से तलाक होना चाहिए जब तलाक होता है तो तलाक के कुछ शरायत है कि पहले आपस में बीवी और शोहर बात करे भाई क्या प्रॉब्लम है आईसे ने का बीवी नमक ज़्यादा दाली खाने में आपने बला तलाक तलाक अब नमक नहीं ज़्यादा पसंदो बोलो बीवी को भाई नमक कम डालो बेट के बात तो करो तो खुरान मजीद में लिखा है कि पहले आपस में बात होना चाहिए आपस में बात करके अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो अर्बेटर लेक्याओ बीवी के घर के तरफ से बीवी के तरफ से अर्बेटर लेक्याओ समझज़ता के लिए शोर के तरफ से एक को ये बड़े को लिकाओ, समझता के लिए, एक मीटिंग करो, प्रॉब्लम सॉल्व करो, समझता हो जाता है, फिर भी ने प्रॉब्लम सॉल्व होता है, तो फिर आप तलाग दे सकते हैं, तलाग देने का तरीक है, तलाग तलाग ने, तलाग दो, फिर तीन तो ये ट्राइल पिरिड भी अल्ला ताला ने दिखाया है अभी मैं आपसे सवाल पूचना जाता हूँ भाई साब अगर आपकी एक बहन है आप अपनी बहन के लिए अच्छा शोहर तलाश करते हैं मैं सब आप सुनने मुझे ना जी सर मैं सब आप सुनने के लिए मुझे आप अपनी बहन के लिए अच्छा शोहर तलाश करते हैं एक दम तहकी करने के बाज तहकी के बड़ा बाद आपको बटा लगता है क्या है बाए सब वो शोहर जो आपनी मेले तलाश के बिलकल गलत अदमें क्या हो गया वो रोज मुझे मारता है क्या बाद है वो शराप पी क्ये मारता हैं आप जाए कि उससे बात करेंगे न queremos किए फिल के करेंगे वह त क्यों मारता Yip मुझे मन आता है कि आपके प्रमजानी के बाद फ्रीप्यूट नहीं माननता है हर रोस मारता है आप अपनी बहन को पसंद करेंगे कि उसके साथ ही जीए आप पसंद करेंगे वो तलाक लेकि दूसरे के सारा शादी करें मैं आपसे पूचना चाथा हूँ बाइस पुछना चाथा हूँ हिंदू की बात ने करता हूँ हिंदू मुस्लिम को छोड़ो भाई साब मैं आपसे पूछना चाता हूँ अगर आपकी बहन के लिए अच्छा शोहर तलाश किया एक सार बात पता चलता है कि वो आदमी अच्छा नहीं है शराबी है जुवारी है रोज आपकी बहन को मारता है उसके साथ गरत हरकत करता है अपने दोस्तों को लाखता है आपकी बहन के साथ होने के लिए तो आपको पता चलेगा तो क्या करेंगे आप पसंद करेंगे आपकी बहन इसको जहलते रहे क्या पसंद करेंगे बहन उसको छोड़ो दूसरे से शादी करो मैं उनको सबक सिखाता हूँ कि देखो बहान तुमको जो पती मिला है तुम उसी का सेवा करो एनि चुके हमलों का धर्म में जो है जब भिवा हो जाती है आपकी धर्म की बात कर रहा हूँ धर्म पे बात में आऊँगा मैं मैं आप से पूछ रहा हूँ कि आपने बहन से कहा कि आप अपने शोगर की आप खिसमत करो खिसमत करने के बाद भी रोज मारता है उसकी क्या गलती बिचारे आपकी भेंगी आप बोलेंगे बर्दाश करो आपको कल कोई मानने लगेंगा रोज आप जल्म करने लगेंगा का ब पाकिस्तान रिपोर्टर में ऑस आप मुस्लिम कमिटी के आउरतों से मेरी बात ना पाकिस्तान को छोड़ो मैं आपसे सवाल पूछ आप मुझे सवाल किया मैं आपसे सवाल पूछता हूं पाकिस्तान में क्या हो रहा है छोड़ो मुझे भी आपकी फिकर है आपको अगर आपकी बीवी रोज मारती है हां जी रोज आपको मारती है रोज जाके भार रेश करती है आप क्या करेंगे मैं मोटे रस्ती से बान करके उसको रखूंगा तुम क्या बाद नहीं उनको नहीं तलक का तो बात नहीं करेंगे अब दिखने में कैसे मुझे नजर आ रहा टेलेविशन पे मैं आपकी बीवी अगर एक्दम अट्टी करती है आप क्या उसको किले से बांद नहींगे वह जापड आपको मारेंगी अब गिर जाएंगी फिर आप क्या करेंगे बोलो हम लों का जो आवरत है रोज मंदिर जाती है और प्रार्थना करती है यह इसवार हमारे पती के लिए लंबी उमर चाहिए बाइसाब आपकी बीवी बहुत अच्छी है अन्हम्दुलिल्ला मैं आपकी बी प्राइब कर रहा है अगर है फोट्री के लिए अगर आपकी बीवी इसी होती आपको भगवान ने अच्छी बीवी दिये तो आप किस्मत वाले है अगर आपकी बीवी साही नहीं तो आप क्या करते थे सर एक दो परसंट हो सकते हैं लेकिन आम में नहीं आप मुस्लिम ने किया करते ते आप दो परसंट कि बात कराओं पार जी असह तो पार्संट में मुज़ण मन पर बाद में आउंगा मैं पहले आप पूछ रहा हूं अगर आपकी बीवी आप से ऐसी हरकत करने लगी यह आपका भेनों भी आपके भेन को रोज मारता है तो आप क्या करेंगे एक पसंट होगा दो पसंट मोलते हैं मैं एक पसंट मोलता हूं आप क्या करेंगे नहीं मैं चौर देंगे नहीं के बांद करके रखना आपने बंत कर सकते आप आप किस्मत मुस्toi रहार भाई साब मैं सब जवाब दूँगा आपको मैं आपसे सवाल पूछ तो आपके साथ इसी हरकत हुई आपकी भेन को अगर कोई रोज मारता है आपका भेनोवी रोज परिशान करता है लाल पीला करता है शराब पीता है जुवारी है तो आप क्या बोलेंगे भेन को मैं तो करा पी तयार नहीं होगा यह बात में नहीं क्या बोलें आप अपने बेन को बेन को बोलेंगे की निए छोड़ सो मैं तुम जा उसका कदमों में जाके पड़े रहो इसको कदमों में ही तुम मर जाओ कदमों में नहीं मर जाओ तो क्या इंसानियत है नहीं ऐसे धर्म को मानते आप जी ऐसे धर्म को मानते हैं कि जो शोहर अगर पती के दुवारा मारे जाते हैं तो जन्नत का हगदर हो सकते हैं किदर लिखा है आप ऐसी किताब में मानते हैं अगर ऐसी किताब में लेगा तो हर शोहर अपने तो बता रहा हूं साहर कि एग जो बोल रहे इसी लिए जितनी नाइंसाफी और दोप हो रही हिंदुस्तान में उसकी वज़े यह है उसकी वज़े यह है कि हिंदू आउरतों पर साइन साफ भी होती है वो चुप चाप दहन करते हैं क्यों उसको आवाज उठाना चाहिए मुसल्मान आवरोते आवाज उठा दिये तो आपको दिखने में आता है जो आप बोलते हैं तलाक कितने लोग का तलाक यहां पूछेंगे मज़पिट में लाख हो लोग है कितने अगर तलाक की फीसद देखी जाएंगी तो मैक्सिमम मैक्सिमम दो या तीन फीसद होगा लेकिन ये दो या तीन फीसद पे जो जल्म होता है हो सकता है पांच फीसद पे जल्म हो रहा है तीन फीसद आवरोत आवाज उठा रही है हिंदू के अंदर कितना जल्म हो रहा है व तुम्हारा इश्वर वो शराबी भी है जोवारी भी है तुमको मारता भी है तुम्हारे साथ दोस्तों से भलातकार कराता है फिर भी इश्वर कैसा इश्वर इश्वर एक है तुम्हारा शोहर नहीं शोहर इश्वर नहीं है बाई साब इश्वर एक है उपर वाला इश्वर ह शोहर कभी इच पर होता नहीं हाँ शोहर की इज़त करना चाहिए लेकिन इज़त करने की हद होती है अगर हद से बाहर हो जाता है तो इसलाम में इजाज़त है कि वो अलग हो सकते है शोहर भी अलग हो सकते है आउरत भी अलग हो सकते है अल्ला के रसूल फर्माते है कि सबसे अच्छे मुस्लिम वो जो अपने खांदान के लोगों से अच्छे है खुसूसान अपनी बीवियों के साथ तो कुरान में लिखा है और अधिस में भी लिखा है कि आप अपनी बीवियों की देखबाल करना चाहिए और बीवियों से कहा गया है कि आप अपने शोर की देखबाल करना चाहिए, कुरान में लिखाए बखरा में थरय लिस्वानेक्डरा में तुरा नमबर 27 में हुनना लिबासु लकु मंतुन लिबासु लाहुन कि आपकी बीवियां शोहर का लिबास है और शोहर भीवियों के लिबास है लिबास मतर फिखक नोख सहरा देते एक दूसरे को पट्रेक करते है ऐस्लाम है का मतलब नहीं ने है आपने शादी कर दियो घुरू एक ज्यादे तो बिकरो इसलिए आज जैसे भाई हैं जो बोलेंगे कि कुदम में पढू अजाओ जन्वक्त में जाएंगे तो कौन भेंध दौा करेंगी कईशा भाई उसके पासो कौन भेंध दौा करेंगी मेरे पे खुन्म होझा मेरी झान्नम बन रहे और मेरा भाई बोलते है जन्नत जाएंगी कईसा ये कईसा इनसाफ है इसे लोग दुआ करेंगे इसे भाई से मुझे निजात दो ये भाई से छुटका रहा दो और इसलाम में जल्म करना हराम है जल्म बरदाश करना हराम है आप अगर जालिम का साथ देंगे तो आप भी जाओ तो बेंदो सकता है वेचारी बर्ताश करिये तुम नर्ख में जाएंगे तुम को बचांएगा बैसाब आप अनकि में जाना जाते है सवर्ग में इससाब सर मानता हूं आपका बात आप स आप अगर आउरत होती थी तो अगर खुदा आपको आउरत बनाता था और आप पे जल्म होता था आप क्या करती थे हाँ वो धर्म होना चे जो सारे इनसान को यकसा मानता है कुरान शरीफ में लिखा गया है सुरह उजुरात में सुरा नमर उन्चास आयत नमर तेरा में या अयुवन नासु इन्ना खलकनाकु मिन जक्रिन वा उन्सा वजलनाकु शूबं वकबाईला लितारफू इन्ना करमकु मिन्दलो यसकाकु मिन्दलो अल्मु खबीर एए इन्सानों हमने तुम्हें एक जोड़े से मनाया मर्द और अउरत के और आपको तक्सीम किया एक कबाईल में ताकि आप एक दूसरे को पहचान सको ना कि आप एक दूसरे से नफरत करो और सबसे बहतरी इन्सान वो जो तक्वा रखता है जो अल्ला सुबानाओ ताला के कहने पर अमल करता है इसे कहते है तक्वा कुरान में एक इन्सान दूसरे इन्सान से उचा कैसे हो सकता है ना जिन्स के बुनियाद पे ना पैसे के बुनियाद पे ना रंग के बुनियाद पे ना देश के बुनियाद पे लेकिन तक्वे आपके बुनियात पे तक्वा मतलब God Consciousness, Righteousness, Piety आप अच्छे इंसान बन सकते जबी आप अच्छे इंसान होंगे, Righteous इंसान आप खुद अपनी बेहन के लिए हक नहीं चाहते तो आप कैसे भाई है फिर बाई साब, आप अपनी बेहन को कहते हैं कि आप उसके कदमों में मरो, क्योंकि आपका मजब कहता है, बराबर बाई साब, जी, आपका मजब सही कहता है, ऐसा तला करना तो सही नहीं लग रहा है और भेन के उपर जुम हो रहा है उत्क ही लग रहा ह। अलवा के यहित कुछना चाहता हूं आपसे के अगर मोज़ते है份 आप ने बोले कि उससे चुप चा्छाइजब तहन करना चाहिए अगर ऐसा करें तो अक्सर आदमियों जल्म करने लगेंगे मुसल्मान तो ज्यादा जल्म करेंगा तो मिचारे छोड़के चले जाएगी मैं पहस जाओंगा खाना मुझे पकाने पड़ेंगा फिर बना वो छोड़के भाग जाएगी तो हिंदू तो पूलिस भी अंदर कर लेंगा आपके बेनोई को आप समझ रहे हैं आप समझ रहे हैं लेकिन सर लेकिन कबूल करना मुश्किल पड़ता है लेकर नहीं साब कबूल करना हमेशा मुश्किल है वाइसाब क्योंकि देखा गया कि जितने बीवी को तलाग दिया गया उसकी इसनी शादी करना अच्छी बात है हमारे रसूल मुश्किल ने पहली बीवी जब की शी वाज विडोड उनके शोवर मर चुके थे अब समझे ना और जितनी भी बीवियां जो मुश्किल की एक को छोड़के अकसर इदर विडोड थे या डिवोसी थे आप समझ रहें ना त बाबा की दोर में तहबिया भी अच्छी थे शादी करो दोनों अच्छे थे लिकिन अपस में उनका मेलने होता तो जुड़ा हो अब दूसरे से शादी करो इतना असान मतब जरूरिय का जबर जबर जस्ते अगर स्क्वेर को आप राउन में डालेंगे फिट ने हो रहे तो अब दबा की करेंगे फिट डॉंट राइट वूट अस्क्वेर इन राउन डोल अगर स्क्वेर को राउन में डालेंगे फिट ने होएगा अगर फिट ने हो रहा है तो आप पाट करो अच्छे तरीके से प्यार से मुबबत के साथ उनको खाली पीजी कोट के अंदर जाके प्यार से अलग हो जाओ आप दूसरी से शादी करो यह दूसरी शादी करेंगा यह सबसे बहतरी ने सारे इंसानों के लिए और दोनों जन्नत में भी जा सकते ना जरूरी क्या क्या वो शक्त इतना खुलम उठाए हग तो आपको पता है लेकिन मानना मुश्किल आपकर आप आपको जवाब देने के बाद भी आप बोलते मानते लेकिन कबूल करना मुश्किल है